हमने पिछले वीडियो में जाना था water cooling system का हर एक चीज़ के बारे में, और यकीन मानिए जो लोग वो वीडियो देखे होंगे उनको water cooling system से कोई भी कंफ्यूजन नहीं रह गया होगा। और जो लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं वो वीडियो को जाके देख सकते हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक को दे के रखा है। खैर, हम लोग आज के इस वीडियो में air cooling system के बारे में जानेंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या नए हैं हमारे चैनल पे, तो वो नीचे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको इसी तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे।
सब्सक्राइब कीजिए टेक फॉर support चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस के लिए।
तो air cooling system भी एक सिस्टम ही है जिससे हम लोग इंजन को ठंडा करते हैं, इंजन का टेम्परेचर को डाउन करते हैं। जिस तरह से हम लोग water cooling system का यूज़ करते थे इंजन का टेम्परेचर को डाउन कर, करने में, इंजन का टेम्परेचर वर्किंग टेम्परेचर को मेंटेन करने में, ठीक उसी तरह से air cooling system का भी यूज़ हम लोग इंजन का वर्किंग टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए करते हैं। बट air cooling system का यूज़ दोस्तों हम लोग उसी जगह पे कर सकते हैं, उसी इंजन पे कर सकते हैं जो इंजन डायरेक्ट एयर के कांटेक्ट में होता है। अगर इंजन जो है वो कवर में हो तो उस जगह पे हम लोगों को water cooling system का ही यूज़ करना पड़ता है। और हम लोगों को पता ही है, आपने कभी ना कभी तो बाइक चलाया ही होगा, तो आपको पता, आपको भी पता होगा कि बाइक और स्कूटर ये सब जो गाड़ियाँ हैं, इन गाड़ियों में जो इंजन होते हैं वो डायरेक्ट एयर के कांटेक्ट में होते हैं। तो इसी चीज़ का हम लोग एडवांटेज लेते हुए हम लोग air cooling system का ही यूज़ करते हैं इन सब गाड़ियों में। लेकिन अगर हम लोग air cooling system का यूज़ करना चाहें बड़े-बड़े गाड़ियों में, जैसे कि कार हो गया, बस हो गया, ट्रक हो गया, तो इन सब गाड़ियों में हम लोग air cooling system का यूज़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उनके इंजन जो है वो कवर होते हैं, घिरे होते हैं चारों तरफ से, और साथ ही साथ उन सब इंजनों में टेम्परेचर जो है वो बहुत अधिक प्रोड्यूस होते हैं, हीट बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होते हैं, उनको जो है air cooling system से रोका भी नहीं जा सकता है। तो अब आइए जान लेते हैं कि ये काम कैसे करता है air cooling system, इसमें क्या-क्या चीज़ों को लगाया गया है जिसके वजह से ये एयर के वजह से ठंडा हो जाता है। तो आपको फिगर दिख रहा होगा, फिगर में आपको एक इंजन देखने के लिए मिल गया होगा, मिल रहा होगा। और ये इंजन में ये जो मैंने दिखा के रखा है रेड रेड कलर से, वो जो है वो कंबसन चैम्बर को डिनोट कर रहा है। यहाँ पे कंबसन होता है और कंबसन होने की वजह से यहाँ से हीट जो है वो बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होता है और वो हीट को, वो हीट जो है वो ट्रांसफ़र हो जाता है इस सिलेंडर और इंजन पे, और उस हीट को जो है वो हम लोगों को एब्जॉर्ब करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हमने हीट को एब्जॉर्ब नहीं किया और इस इंजन को ठंडा नहीं किया तो इंजन जो है वो हमारा कुछ देर बाद, कुछ टेम्परेचर में जाने के बाद, एक्सेस टेम्परेचर में जाने के बाद इंजन हमारा सीज कर जाएगा।
और भी बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं, इंजन से नॉकिंग का आवाज़ आने लगेगा। साथ ही साथ हमारा जो पिस्टन है वो भी क्रैक कर सकता है और ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ गया तो ये जो इंजन है वो मेल्ट भी कर सकता है, जिसको दोबारा अपने पहले वाला शेप में लाना पॉसिबल हमारे लिए नहीं रह जाएगा। तो ये सारे चीज़ों को रोकने के लिए, ये सारे चीज़ ना हो इंजन के साथ, इसी के लिए हम लोग ऐसे छोटे गाड़ियों में हम लोग Air cooling system का यूज़ करते हैं, जिसमें हम लोग एयर के माध्यम से ये हीट जो प्रोड्यूस यहाँ पे हुआ और इंजन में चला गया, ट्रांसफ़र हो गया, उसको हम लोग रिमूव करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे फिन्स लगा के रखा है। ये जो है फिन्स लगे होते हैं। आप अपने मोटरसाइकिल का या स्कूटी का इंजन जो होता है नीचे, वहाँ पे जाके देख सकते हैं। इंजन के चारों तरफ से इस तरह इस तरह से एल्युमिनियम का कुछ बनाया हुआ आपको शेप मिल जाएगा। वहाँ जाके आप समझ सकते हैं कि फिन्स क्या होता है। और वो चीज़ मैं यहाँ दिखा नहीं रहा हूँ क्योंकि आप जाके आराम से देख सकते हैं उस चीज़ को और आपको समझ में भी आ जाएगा एक्चुअली में फिन्स दिखता कैसा है। तो ये फिन्स जो है इंजन के चारों तरफ हम लोग लगा के रखते हैं ताकि हम लोग एयर के माध्यम से इस इंजन को ठंडा कर सकें। अब बहुत लोगों का ये कन्फ्यूज़न होगा कि आखिर ये फिन्स में ऐसा क्या होता है कि इंजन को ये ठंडा कर देता है। तो फिन्स में दोस्तों कुछ होता नहीं है, बस हम लोग फिन्स की मदद से इंजन का क्रॉस सेक्शन एरिया को बढ़ाते हैं। अगर हम लोग एरिया को बढ़ाते हैं, एरिया को अगर हम लोग बढ़ाते हैं तो कूलिंग इफ़ेक्ट जो है, कूलिंग इफ़ेक्ट जो है वो भी बढ़ता है। अगर हम लोग एरिया को घटाते हैं तो कूलिंग इफ़ेक्ट भी घटता है। मतलब ठंडा होने का जो दर है वो भी घटता है अगर हम एरिया को डिक्रीज़ कर दें। और वहाँ पे अगर एक पिस्टन सिर्फ लगा दें चारों तरफ उस इंजन और एक इंजन लगा दें और उस इंजन की तरफ चारों तरफ हम लोग फिन्स को ना लगाएं, तो उस केस में क्या होगा कि इंजन, हमारा इंजन का क्रॉस सेक्शन एरिया बहुत कम रह जाएगा। और उस केस में दोस्तों क्या होगा कि हमारा कूलिंग इफ़ेक्ट जो है वो भी बहुत कम हो पाएगा, जल्दी इंजन ठंडा भी नहीं होगा क्योंकि उसका क्रॉस सेक्शन एरिया कम रह जाएगा। लेकिन वहीं पे अगर हम लोग फिन्स लगाते हैं, उसी इंजन का जो एरिया है, क्रॉस सेक्शन एरिया, उसको हम लोग बढ़ा देते हैं, तो इंजन का जो कूलिंग होने का जो दर है, ठंडा होने का जो दर है, वो भी बढ़ जाता है। तो ऐसे काम करता है Air cooling system. अब आपको यहाँ पे मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ आपको कि इस डिस्टेंस को हम लोग बोर बोलते हैं। और ये जो फिन्स का लंबाई होता है, इस फिन्स का लंबाई इस बोर से डेढ़ गुना होता है।
इस बे इस बोर से डेढ़ गुना होता है। अब आइए जान लेते हैं कि air cooling system का क्या-क्या एडवांटेज होता है। तो air cooling system का जो डिज़ाइन है दोस्तों वो बहुत सिंपल होता है और इसमें कोई भी रेडिएटर नहीं लगा होता है, कोई भी टैंक नहीं लगा होता है, ना कोई अपर हॉस पाइप लगा होता है, ना लोअर हॉस पाइप लगा होता है, ना कोई फ़ैन लगा होता है। तो इसके वजह से हम लोगों का air cooling system में कॉस्ट भी डिक्रीज़ हो जाता है। इसके साथ साथ जिस तरह से water cooling system में हम लोग को फ्रीजिंग का टेंशन होता है, फ्रीजिंग ट्रबल होता है, फ्रीजिंग क्या होता है वो भी बता देता हूँ। Water cooling system में हम लोग कूलेंट यूज़ करते हैं और जब व्हीकल्स को वैसे जगह पे ले जाते हैं जहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा रहता है, जहाँ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा डाउन रहता है, वैसे केस में water cooling system में जो कूलेंट यूज़ करते हैं हम लोग वो जम जाता है और जमने की वजह से हमारा cooling system काम नहीं करता है, cooling system ब्लॉकेज हो जाता है। वो टेंशन हम लोग का air cooling system पे नहीं होता है। ये एक एडवांटेज और है air cooling system के साथ। अब चलिए जान लेते हैं कि air cooling system का डिसएडवांटेज क्या-क्या है। तो पहला डिसएडवांटेज ये है, इससे इंजन का यूनिफॉर्म कूलिंग नहीं होता है। मतलब कि जहाँ पे इंजन पे हवा पड़ रहा है उस जगह पे ज़्यादा ठंडा होगा, जहाँ पे इंजन पे डायरेक्टली हवा नहीं पड़ रहा है उस जगह पे ठंडा कम होगा। तो इस तरह से हर एक पूरा water cooling system में क्या होता है कि पूरा इंजन पे समान मात्रा में कूलिंग इफेक्ट पहुंचता है। लेकिन air cooling system में कहीं पे ज़्यादा इंजन पे ठंडा हो गया, किसी पार्ट्स पे कम ठंडा हुआ, किसी पार्ट्स पे ज़्यादा ठंडा हुआ, तो इस तरह से यूनिफॉर्म नहीं होता है ठंडा। दूसरा डिसएडवांटेज ये है air cooling system का कि ये जो है water cooling system की तुलना में इफ़िशियंट नहीं है। ये उस हद तक काम नहीं कर पाता जिस हद तक water cooling system काम कर पाता है। तीसरा डिसएडवांटेज इस सिस्टम का ये है कि इसका यूज़ हम लोग कार में, बस में, ऐसे व्हीकल्स के लिए नहीं कर सकते हैं जिसका इंजन जो है वो कवर होता है, एयर के कांटेक्ट में नहीं होता है। लेकिन water cooling system को हम लोग वैसे जगह में भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो में बस इतना ही और आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेटिव भी लगा होगा। जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो नीचे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे।